नकली नोट मामले में हिसार पुलिस का बड़ा खुलासा। समालखा में करते थे नकली नोट बनाने का काम। पूरी खबर जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel daily Hisab breaking news 2.0। अगर आप हमारे चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अब चलते इस वक्त की बड़ी खबर की तरफ। हिसार पुलिस की सीआईए टीम ने नकली करेंसी मामले में अभय उर्फ अभी को समालखा से दर्ज दबोचा है। इस आरोपी को गहनता से पूछताछ के लिए पुलिस ने चार दिन के रिमांड पर लिया है। आपको मालूम हो कि 4 जुलाई को हिसार शहर थाना में नकली करेंसी मामले में केस दर्ज हुआ था। उस समय पुलिस ने राजगुरु मार्केट से रविकांत को दो लाख छप्पन हजार सौ रुपये के नकली करेंसी के साथ काबू किया था। जांच अधिकारी का कहना है, आरोपी अभय समालखा में पीतल की टूंटियां बनाने की फैक्ट्री में नौकरी करता था। आरोपी ने यूट्यूब पर एक वीडियो देखकर नकली नोट बनाने का प्लान बनाया। उसके बाद उसने रविकांत से संपर्क किया। रविकांत ने अभय को एक लाख असली नोटों के बदले तीन लाख रुपए के नकली नोट देने की बात कही। रविकांत दस हजार रुपये के नकली नोटों का सैंपल लेकर समालखा पहुंचा। रविकांत ने अभय को उस समय ऑफर दिया कि अगर वे उनके साथ मिलकर काम करेगा तो हम समालखा में नकली नोट छापने का काम कर सकते हैं। उसके बाद रविकांत अपने दोस्त को साथ लेकर समालखा आ गया। तीनों ने मिलकर एक कमरा किराए पर लिया। तीनों ने मिलकर उस कमरे में लैपटॉप, प्रिंटर, लेजर प्रिंटर व लैमिनेटर के साथ नकली नोट छापने का काम शुरू कर दिया। साथ ही अपने गिरोह में एक और साथी को शामिल कर लिया। नोट प्रिंट करने के बाद रविकांत और उसका दोस्त तैयार नोटों की वीडियो व फोटो व्हाट्सएप के माध्यम से दिखाकर ग्राहकों को फंसाता था। अभय और अन्य ने तीन जुलाई को रविकांत को दो लाख दस हजार रुपये के नकली नोट दे दिए थे। इसके अलावा रविकांत समीर से छियालीस हजार सौ रुपये के नकली नोट लेकर आया था। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।